क्योंकि परमेश्वर के पवित्रताई बताई नहीं जा सकती, परमेश्वर की पवित्रताई प्रकट होती है। पहले यूहन्ना का और आठ और सोलह में कहता है परमेश्वर प्रेम है। व्यवस्था विवरण बत्तीस के तीन में या चार में परमेश्वर न्यायी है। भजन संहिता इक्यावन में के एक में कहता है परमेश्वर दयावान है। इब्रानियों के सोलह में परमेश्वर अनुग्रहकारी है। भजन संहिता तिरानवे के एक से चार में परमेश्वर सामर्थी है। जब मैं कहता हूँ परमेश्वर पवित्र है, मैं असल में मैं उसके स्वभाव और गुण के बारे में कह रहा हूँ। अब ध्यान से सुनिए, जब हम कहते हैं परमेश्वर पवित्र है तो इस समय मैं कह रहा हूँ कि वह प्रेम है, वह न्यायी है और दयावंत है, अनुग्रहकारी है और सामर्थ्य है, क्योंकि उसकी पवित्रता उसके सारे स्वभाव, गुण, पवित्रता और उसके व्यक्तित्व की परिपूर्णता है। इसलिए आराधना हमारा प्रत्युत्तर है उसकी पवित्रता के लिए। अब ज़रा इसके बारे में सोचिए। मैंने आपको परमेश्वर के कुछ गुण बताए, वह जो भी है, प्रेम, न्याय, सामर्थ्य, दयालु, अनुग्रहकारी, पवित्रता, उसका पूरा व्यक्तित्व है। और भी बहुत कुछ है जो मैंने नहीं बताया, क्योंकि परमेश्वर है। उसने मूसा से कहा कि मैं हूँ। जब परमेश्वर कहता है कि मैं पवित्र हूँ तो वह परमेश्वर की पूरी परिपूर्णता को बता रहा है। मैं पवित्र हूँ यानी मैं दयावंत हूँ, यानी मैं अनुग्रहकारी हूँ, यानी मैं धीरजवंत हूँ, यानी मैं माफ़ करने वाला हूँ। यह है उसका पूरा व्यक्तित्व। जब हम गाते हैं पवित्र पवित्र, हम कह रहे हैं दयालु, अनुग्रहकारी, धीरजवंत। वह हम कह रहे हैं उसके स्वभाव के बारे में। क्यों है ना यह अद्भुत? आपने यह गीत सुना, दयालु, सामर्थी, आप उसके स्वभाव गुण कहते हैं। पवित्रता में हम उसके परिपूर्णता के बारे में कहते हैं। जोर से चिल्लाइए, परमेश्वर की स्तुति हो। अब बाइबल कहती है, जैसे हम देखते हैं भजन संहिता पचानवे में वचन कहता है, आओ हम झुककर आराधना करें, आओ हमारे सृष्टिकर्ता यहोवा के सामने घुटने टेके। वही हमारा परमेश्वर है और हम उसकी चराई की प्रजा और उसकी भेड़ हैं। भला होता कि आज तुम उसकी आवाज़ सुनो, अपना दिल ऐसा कठोर मत करो। तुम्हारे पुरखा ने मुझे जांचा और मेरे काम को भी देखा, और चालीस साल तक मैं इस पीढ़ी के लोगों से रूठा रहा और कहा कि यह तो भटकने वाले हैं और उन्होंने मेरे मार्गों को नहीं पहचाना। इस कारण मैंने क्रोध में आकर शपथ खाई, यह मेरे विश्राम स्थान में कभी प्रवेश करने न पाएंगे। यहाँ कुछ सामर्थ्य सच्चाई है। ध्यान से सुनिए, इस भजन संहिता में एक क्रम है। यह भजन संहिता शुरू होता है धन्यवाद के साथ, स्तुति में बढ़ता है। भजन संहिता छः के बाद आराधना में ख़त्म होता है। आराधना इसका केंद्र है। अब आराधना का शत्रु स्वार्थ है।
धन्यवाद और स्तुति हमें स्वार्थ से आज़ाद करती है। वह हमें आज़ाद ही नहीं बल्कि हमारी नज़र भी यीशु पर केंद्रित करती है। अब हम सचमुच आराधना कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, वचन छः और सात में हम आराधना करते हैं क्योंकि वह हमारा परमेश्वर है। वह हमें परमेश्वर के लोगों के रूप में अलग करता है। हम आराधना करते हैं क्योंकि उसके प्रेम की घोषणा करते हैं। हम कहते हैं कि हम उसका झुंड और उसकी भेड़ हैं, हम उसके हाथ का काम हैं। इसके परिणाम में कुछ होता है। चलिए मैं इसे फिर से पढ़ता हूँ। वचन छः, ध्यान दीजिएगा। जब मैंने यह वचन पढ़ना शुरू किया, भजन संहिता पचानवे, मैंने यह क्रम देखना शुरू किया था। धन्यवाद देना, स्तुति, आराधना, आप इसे समझ रहे हैं, यानी हम उसे धन्यवाद देते हैं। किसके लिए? पवित्रता उसके व्यक्तित्व की परिपूर्णता है। पवित्रता परिणाम है। जब हम धन्यवाद देकर उसकी स्तुति करते हैं, जैसे धन्यवाद देकर स्तुति करते हैं, हम स्वार्थ से आज़ाद होते हैं। जब हम धन्यवाद देते हैं, स्तुति करते हैं, हमारी दृष्टि यीशु पर होती है, फिर आराधना कर सकते हैं। देखिए यह कितना साफ बता रहा है वचन छः और सात। आओ हम आराधना करें, क्योंकि अब हमने उसे धन्यवाद दिया, उसकी स्तुति की, हम तैयार हैं। आओ आराधना करें, घुटने टेके। आओ हमारे सृष्टिकर्ता परमेश्वर के सामने घुटने टेके। वही हमारा परमेश्वर है, हम उसकी चराई की भेड़ हैं, हम उसी की प्रजा हैं। अब आराधना में इस स्थान में स्थिरता और शांति की उस शिक्षा में कुछ होता है। ऐसी कौन सी खास बात है? हम उसकी आवाज़ सुनते हैं। इसलिए अगली चीज़ जो हम पढ़ते हैं, आज अगर तुम उसकी आवाज़ सुनो, यही लिखा है वचन सात जो हमने अभी पढ़ा, हमने वचन छः पढ़ा है। आओ हम आराधना करें, झुक जाएं, हमारे सृष्टिकर्ता परमेश्वर के सामने घुटने टेकें, हम उसकी चराई की भेड़ हैं। और अगली चीज़ जो हम पढ़ते हैं, अगली लाइन में हम पढ़ते हैं, आज अगर तुम उसकी आवाज़ सुनो। इसलिए परमेश्वर की आवाज़ सुनी जाती है, केवल सुनी जाती है जैसे हम आराधना करते हैं। धन्यवाद में परमेश्वर हमारी आवाज़ सुनता है, स्तुति में परमेश्वर हमारी आवाज़ सुनता है, आराधना में हम उसकी आवाज़ सुनते हैं। कहिए धन्यवाद परमेश्वर मेरी यह बात सुनता है। आराधना में मैं उसकी आवाज़ सुनता हूँ, क्योंकि वचन सात में वह यही कहता है, अगर तुम उसकी आवाज़ सुनो, क्योंकि हमने आराधना की है उस शांति और स्थिरता की जगह पर जहाँ पर उसकी आवाज़ सुनेंगे। अब यीशु ने क्या कहा? यूहन्ना दस के सताईस में उसने कौन सी अद्भुत बात कही? मैं चाहता हूँ कि आप इसे ध्यान से सुने। मैं पढ़ता हूँ यूहन्ना दस का सताईस, मेरी भेड़ मेरा शब्द सुनती हैं, मैं उन्हें जानता हूँ, वो मेरे पीछे चलती हैं।
हे दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो।
मैं इस चैनल पर आपके लिए पोस्टर, prophet, pastor उन सब की गवाहियाँ और उनके प्रचार लेकर आऊँगा कि परमेश्वर ने उनसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, परमेश्वर उनकी ज़िंदगियों में क्या किया। मैं इस चैनल पर आपके लिए लेकर आऊँगा, चाहे वो pastor किसी भी देश से क्यों ना हो। और आखिरी और ज़रूरी बात, इस चैनल को अपने मसीह भाई बहनों और अपने चर्च के लोगों के साथ बांटना मत भूलना, ताकि वे सब मसीह में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते। अलविदा।